नमस्कार दोस्तों, आज की नई वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत करते हैं। मेरा नाम है रविंदर। दोस्तों आज की वीडियो मैं आपको दिखाऊंगा कि आप किसी भी कंपनी का सिम VI में पोर्ट कैसे करोगे। तो दोस्तों चलिए वीडियो में बने रहें, अंत तक जरूर देखें। वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक जरूर करें और मुझे comment करके दोस्तों जरूर बताना कि आज का ये पूरा का पूरा वीडियो आपको कैसा लगा है। और दोस्तों यदि आपने अभी तक मुझे Telegram चैनल पर ज्वाइन नहीं किया है तो मेरी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाएं, लिंक पर क्लिक करें और आप भी ज्वाइन हो जाएं मेरी Telegram की फैमिली में भी। तो दोस्तों इसके लिए मैं लॉगिन करता हूं अपना स्मार्ट कनेक्ट एप्लीकेशन, दिखाते हैं आपको फुल प्रोसेस इस वीडियो के माध्यम से।
तो दोस्तों आ चुके हैं हम अपने स्मार्ट कनेक्ट एप्लीकेशन में। सिंपली हमको यहाँ पर एक्टिवेशन वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। जैसे ही हम यहाँ पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर MNP वाले ऑप्शन पर हमको एक बार टैप कर देना है। दोस्तों सबसे पहले हमको करना क्या है, यहाँ पर क्लिक करके हमको FRC select करनी है। तो दोस्तों हम कस्टमर को FRC देंगे 299 रुपये की, तो यहाँ पर हमने सेलेक्ट कर लिया। इसके बाद यहाँ पर मोबाइल नंबर डालना है, तो यहाँ पर हम कस्टमर का मोबाइल नंबर एंटर कर देते हैं। दोस्तों यहाँ पर मोबाइल नंबर डाल दिया है। डालने के बाद यहाँ पर सिम नंबर डाल दिया है और जो UPC code आया था वो हमने यहाँ पर एंटर कर दिया है। और यहाँ पर दोस्तों आप देख लीजिएगा यहाँ पर UPC generate time, तो दोस्तों यहाँ पर जो है हमने 21 तारीख 12 महीना 2021 और 4 बजकर यहाँ पर जो है इस पोर्ट कोड को जनरेट किया है और इसकी एक्सपायर होगी 25/12/2021 11:59:59 पे ये पोर्ट कोड एक्सपायर हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पर आपको PWD category है तो यहाँ पर नो कर देना है। और इसके बाद आपको दोस्तों नेक्स्ट के ऑप्शन पर टैप कर देना है, इस वाले ऑप्शन पर, और हम आगे बढ़ जाएंगे। तो दोस्तों यहाँ पर क्लिक करने के बाद प्रोसेस हमारा आगे बढ़ जाएगा। अब यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पर आधार कार्ड सेलेक्ट करना है। यहाँ पर आधार कार्ड का फ्रंट साइड का फ़ोटो लेंगे और यहाँ पर बैक साइड का फ़ोटो लेंगे। दोस्तों यहाँ पर फ़ोटो फ्रंट साइड का ले लिया, बैक साइड का ले लिया। यहाँ पर ID number आ जाएगा जिसको हमने ब्लर करके रखा है टर्म और कंडीशन के हिसाब से। इसके बाद यहाँ पर इशू पैलेस, यहाँ पर हमको इशू पैलेस डाल देना है, जो भी इशू पैलेस हो। यानी कि मैं उत्तर प्रदेश से हूँ तो मैं उत्तर प्रदेश में सिम कार्ड चालू कर रहा हूँ, तो सिंपली यहाँ पर उत्तर प्रदेश मेरे को सेलेक्ट कर लेना है। जो दोस्तों आप जिस राज्य से हों आप अपना राज्य यहाँ पर एंटर करें। इसके बाद हमको आगे बढ़ जाना है नेक्स्ट स्टेप की तरफ। यहाँ पर क्लिक करेंगे और आगे बढ़ जाएंगे। तो दोस्तों यहाँ पर जो है हमको सबसे पहले कस्टमर का लाइव फ़ोटो लेना होगा। कस्टमर को बैठा देना है और एक दीवार के पास और उनका बैक कैमरे से फ़ोटो लेना है। तो यहाँ पर कस्टमर का फ़ोटो ले लिया है। इसके बाद यहाँ पर क्लिक करके हम आगे बढ़ेंगे। तो यहाँ पर देख सकते हैं customer first name, last name, यहाँ पर कस्टमर की डेट ऑफ बर्थ आ जाएगी और यहाँ पर उनके पिता का नाम। और दोस्तों यहाँ पर उनका एक अल्टरनेट मोबाइल नंबर हमको एंटर करना है, तो सिंपली हम यहाँ पर एक उनका मोबाइल नंबर एंटर कर देते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर हमने कस्टमर का अल्टरनेट नंबर डाल दिया है और यहाँ पर हमने क्लिक करके अदर पर्सन मैंने यहाँ पे सेलेक्ट कर दिया। इसके बाद हम फिर ऊपर की तरफ इसको स्क्रॉल करते हैं।
और यहाँ पर क्लिक करके हमको आगे बढ़ जाना है सिंपली। तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं कस्टमर आउट ऑफ स्टेशन है, तो यहाँ पर ओके करेंगे। तो यहाँ पर कस्टमर का पिता का नाम यहाँ पर शो करेगा, आपको यहाँ पर एंटर कर देना है। यदि नहीं आता है यहाँ पर होम नंबर आपको एंटर कर देना है। यहाँ पर उनके पिता का नाम, होम नंबर और यहाँ पर देख दोस्तों यहाँ पर स्टेट एड्रेस डाल दिया है, एरिया सेक्टर लोग यहाँ पर डाल दिया। इसके बाद यहाँ पर पिन कोड आ गया। इसके बाद यहाँ पर दोस्तों बाकी सब कुछ अपना आप फिल हो जाएगा। और सिंपली अब हमको नीचे की तरफ यहाँ पर कस्टमर बाहर के हैं तो अब उनका लोकल एड्रेस हमको फिल करना होगा। यदि कस्टमर यहीं के लोकल के होते तो उनका बस यही एड्रेस भरना होता और आगे बढ़ जाते। तो दोस्तों यहाँ पर जो है लोकल एड्रेस देख सकते हैं कि अब लोकल एड्रेस शो कर रहा है। अब यहाँ पर जो है यहाँ पर होम नंबर डालना है और रोड स्ट्रीट नेम डालना है, एरिया सेक्टर ये डालना है और पिन कोड डालना है। तो सिंपली दोस्तों हम स्टार्ट करते हैं फिर से भरना। तो दोस्तों यहाँ पर होम नंबर डाल देना है और यहाँ पर जो भी गांव का नाम है वो डाल दें, यहाँ पर सिटी डाल दें और यहाँ पर पिन कोड डाल दें। दोस्तों इतना करने के बाद पर आपको फिर उनके एक जानने वाले का एड्रेस भरना होगा। जैसे कि यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर हम क्लिक करेंगे, यहाँ पर उनके एक जानने वाले का नाम डालें, एक कस्टमर उनके जानने वाले का एक दूसरा मोबाइल नंबर डालें। यहाँ पर होम नंबर डालना है, जैसे कि होम नंबर जो भी जहाँ पर भी कस्टमर रह रहे हैं उनका होम नंबर, और यहाँ पर एरिया यानी कि जो आपने ऊपर एड्रेस डाला था वही एड्रेस आपको यहाँ पर फिल कर देना है। बस यहाँ पर नाम जो है उनके जानने वाले का डालना है और उनका दूसरा मोबाइल नंबर, बाकी सब एड्रेस सेम रहेगा इसमें भी। तो दोस्तों यहाँ पर उनके जानने वाले का नाम डाल दिया, कॉन्टैक्ट नंबर डाल दिया, होम नंबर डाल दिया और यहाँ पर कहाँ पे रह रहे हैं वो कौन सा गांव है वो डाल दिया, यहाँ का सिटी डाल दिया और यहाँ का पिन कोड हमने एंटर कर दिया है। इसके बाद बढ़ते हैं नेक्स्ट स्टेप की तरफ हम। और दोस्तों हमको यहाँ पे डालना होगा लापू नंबर, यानी रिटेलर का लापू नंबर जो भी है वो यहाँ पर दर्ज करना है हमको। सिंपली लापू नंबर डालने के बाद यहाँ पर सेंड OTP के ऑप्शन पर एक बार टिप करना है। तो यहाँ पर कस्टमर के नंबर पे OTP गया है, वो OTP हमने यहाँ पर दर्ज कर दिया है। सिंपली यहाँ पर क्लिक करके हम आगे बढ़ जाएंगे। इसके बाद सिंपली दोस्तों आपको कुछ नहीं करना है, यहाँ पर आपको 0 टाइप कर देना और यहाँ पर आपको सेलेक्ट कर लेना है, सर्विस करते हैं बंदे, और यहाँ पर कस्टमर की डिटेल शो करेगी। सिंपली इसको हम हाइड कर देते हैं। इसके बाद नीचे की तरफ स्क्रॉल करते हैं और यहाँ पर क्लिक करके हम आगे बढ़ जाते हैं। यहाँ पर 1 सेलेक्ट कर दीजिए और यहाँ पर कस्टमर के पास कौन सा सिम है, जियो का है, और यहाँ पर भी दोस्तों आपको 1 सेलेक्ट कर देना है। इसके बाद दोस्तों हम फिर बढ़ जाएंगे आगे, यहाँ पर क्लिक करेंगे और आगे बढ़ जाते हैं। अब यहाँ पर हमको FRC देना होगा तो हम पे के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर जो भी हमारा पिन है उसको यहाँ पर आपको भी एंटर कर देना और पे के ऑप्शन पर टेप कर देना है। और सिंपली नीचे की तरफ आएँ, यहाँ यस करें, I agree करें और यहाँ से हम आगे क्लिक करके आगे बढ़ जाएँ। अब दोस्तों यहाँ पर कस्टमर का ये मोबाइल नंबर शो कर रहा है। अब यहाँ पर सेंड OTP करना है। अब सेंड OTP करेंगे तो सेंड OTP चला जाएगा, वो OTP हमको यहाँ पर दर्ज करना है।
तो OTP आ चुका है। उसके बाद यहाँ पर क्लिक करें और आगे बढ़ेंगे। I agree के ऑप्शन पर आपको एक बार टैप करना है और फिर यहाँ से क्लिक करके आगे बढ़ेंगे। और यहाँ पर लेना है रिटेलर का फ्रंट कैमरे से फ़ोटो और यहाँ पर सेंड OTP कर देना है। और लापू आपका इसी मोबाइल में होना चाहिए जिससे आप MNP कर रहे हैं और OTP automatic fill हो जाएगा। फ़ोटो ले लिया गया है और सेंड OTP के ऑप्शन पर एक बार टैप कर दिया है और OTP automatic यहाँ पर फिल हो जाएगा हमारा जो भी OTP है, और हो चुका है फिल। दोस्तों आप देख सकते हैं कि हमने MNP सफलतापूर्वक कर ली है। दोस्तों आप इस प्रकार से किसी भी कंपनी का सिम VI में पोर्ट कर सकते हैं। दोस्तों यदि वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल पर पहली बार है तो सब्सक्राइब कर दें। मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।